Hello everyone. In today's lecture we will be continuing with taxonomy. हमने काफ़ी कुछ कवर कर लिया था लास्ट लेक्चर में taxonomy के बारे में। हमने ये terms characterization, identification, classification and nomenclature, इन सब के बारे में डिटेल में पढ़ा था। हमने पढ़ा था कि नोमेनक्लेचर का मतलब है टू प्रोवाइड नेम। नोमेनक्लेचर का मतलब ही है कि हमने किसी स्पीशीज़ को, किसी पर्टिकुलर काइंड के ऑर्गेनिज्म को एक साइंटिफिक नेम प्रोवाइड किया है। और हमने बात की थी कि क्यों, why do we need scientific names, जबकि कॉमन नेम हर चीज़ का, लगभग हर ऑर्गेनिज्म का एग्जिस्ट करता है, लेकिन हमें साइंटिफिक नेम की ज़रूरत क्यों पड़ी, ये सब हम पढ़ चुके हैं। आज हम कुछ ऐसे मेथड्स, कुछ ऐसे सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे जो कि नोमेनक्लेचर में यूज़ होते हैं। हमने ये बात तो की थी कि साइंटिफिक नेम्स की ज़रूरत क्यों पड़ी, लेकिन हम साइंटिफिक नेम किसी ऑर्गेनिज्म को या किसी स्पीशीज़ को कैसे डेजिग्नेट करते हैं वो हमने नहीं पढ़ा था। वो हम आज के लेक्चर, लेक्चर में कवर करेंगे। So in starting like before 1750, जैसे कि यहाँ पे मेंशन है, टैक्सोनॉमिस्ट जो थे वो लैटिन लैंग्वेज का यूज़ करते थे साइंटिफिक नेम्स के लिए। मैं बताऊँ तो लैटिन लैंग्वेज का ही यूज़ हम आज करते हैं साइंटिफिक नेम्स को लिखने के लिए या साइंटिफिक नेम डेजिग्नेट करने के लिए। क्यों? क्योंकि लैटिन जो है वो एक डेड लैंग्वेज है और उसमें अब कोई चेंज नहीं हो सकता, इसलिए हम लैटिन लैंग्वेज का ही यूज़ करते हैं साइंटिफिक नेम प्रोवाइड करते हुए। तो लेकिन जो पोलिनोमियल सिस्टम ऑफ नोमेनक्लेचर था, पोलिनोमियल का मतलब है कि साइंटिफिक नेम में एक से ज़्यादा वर्ड होते थे। नोमियल का मतलब होता है वर्ड, पोली का मतलब कई। तो उस स्पीशीज़ का जब हम नाम लिखते थे तो उसमें कई वर्ड्स होते थे। जैसे जो एक स्पीशीज़ है विलो की, उसका नाम हमने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, ये पूरा उसका साइंटिफिक नेम था, सैलिक्स प्यूमिला ऑगस्टिफोलिया अल्ट्रा। ऐसे ही आपको मैं कुछ और एग्जांपल दिखाऊं, जैसे यहाँ पे रेननकुलस कैल्सीबस रेट्रोफ्लेक्सस पेडुलकुलिस फाल्केटिस कोयल, ये पूरा नाम जो पढ़ा भी नहीं जा रहा है, ये एक रेननकुलस फ्लावर का नाम था, अकॉर्डिंग साइंटिफिक नेम था अकॉर्डिंग टू पोलिनोमियल नोमेनक्लेचर। और डोंट वरी, ये आपको याद नहीं करना है।
वो क्या करते थे, इतना बड़ा नाम क्यों होता था, वो उसके नाम के साथ साथ उसकी डिस्क्रिप्शन भी देते थे। जैसे ये जो पूरा नाम उन्होंने लिखा हुआ है, इसका अगर हम मीनिंग समझे तो मीनिंग था the buttercup with bent back sepals, curved flower stalk, erect stem and compound leaves. यानी कि उन्होंने उसके नाम के अंदर ही उसके कैरेक्टर भी बताए थे, इसलिए वो नाम काफ़ी लंबा हो गया था। तो अब हम जो है बाद में 1850 के बाद बात करें तो हम पोलिनोमियल नोमेनक्लेचर को डिसरिगार्ड कर दिया गया। क्यों, वाई? इसके भी दो ही रीज़न है। पहला तो जो हमने देखा कि नाम जो है, जो साइंटिफिक नेम थे वो काफ़ी लेंदी थे और डिफ़िकल्ट टू रिमेंबर थे। अगर सबका इत-, हर ऑर्गेनिज्म का हमें अभी इतना बड़ा बड़ा नाम याद करने लगे तो कैसे चलेगा। It often differs from scholar to scholar based on the characters chosen by them. तो अगर एक साइंटिस्ट या एक स्कॉलर किसी स्पीशीज़ का नाम रखता है, हो सकता है वो कैरेक्टर्स तो उसके नाम में जितने डिस्क्राइब किए गए हैं उसके अलावा भी किसी स्पीशीज़ के अदर कैरेक्टर्स होते हैं। हो सकता है किसी साइंटिस्ट ने जब उसका नाम दिया तो उसके नाम में उन्होंने किसी और कैरेक्टर को मेंशन किया, जबकि दूसरे साइंटिस्ट ने जब उसका नाम रखा तो उसने उनके नाम में किसी और कैरेक्टर को मेंशन किया, जबकि वो बात एक ही स्पीशीज़ की कर रहे हैं। तो ये जो है ये प्रॉब्लम्स थी पोलिनोमियल नोमेनक्लेचर के साथ, जिसकी वजह से उसकी जगह ली थी trinomial nomenclature, trinomial system of nomenclature. नाम बता रहा है कि इसमें जो साइंटिफिक नेम में तीन वर्ड्स होते थे। पहला वर्ड होता था स्पीशीज़, जो स्पीशीज़ बताता था। जो सेकंड वर्ड होता है वो बताता था जीनस, और जो थर्ड वर्ड होता था वो सब स्पीशीज़ बताता था, रेस। जैसे अगर हम चावल की भी बात करें, चावल के अंदर भी, अच्छा मैंने आपको उल्टा बोला है, जो फर्स्ट वर्ड होता है वो जीनस होता है, जो सेकंड होता है वो स्पीशीज़ होता है। हमेशा याद रखना, first is genus, second is species. जो थर्ड होता था वो या उसकी फैमिली, उसकी वैरायटी या उसकी रेस के बारे में बताता था। हम कोई भी वर्ड यूज़ कर सकते हैं। जैसे चावल की आज के टाइम में भी बात करूं तो राइस की सेवेंटी थाउजेंड वेराइटीज़ हमें पता है। तो अकॉर्डिंग टू अगर हम ट्राइनोमियल सिस्टम ऑफ नोमेनक्लेचर की बात करें तो उन सेवेंटी थाउजेंड वेराइटीज़ के उन्होंने अलग-अलग नाम रखे हुए थे। पहले दो नेम जो है वो सेम होते थे, और ओरिजा सटाइवा जो है वो राइस का नाम होता है, तो उसके पीछे वो उसकी सब स्पीशीज़ का भी नाम लगाते थे कि हाँ ये राइस की कौन सी वैरायटी है। लेकिन ऐसा हम अभी नहीं करते हैं, ऐसा हम अभी नहीं करते हैं। एट प्रेजेंट जो universally accepted system of nomenclature है वो दिया था कार्लस लीनियस ने। मैंने पहले भी बताया है, इन्होंने पहले भी काफ़ी टर्म्स दी थी, स्पीशीज़ प्लेनेटेरम, स्पीशीज़ एनिमलिया। तो इन्होंने काफ़ी सारी बुक्स भी लिखी थी पहले, वो भी पता होना चाहिए। और ये फादर ऑफ टेक्सोनॉमी भी हम कहते हैं क्योंकि आज के टाइम पे यूनिवर्सली एक्सेप्टेबल जो सिस्टम ऑफ नोमेनक्लेचर है यानी कि बाइनोमियल, वो भी इन्होंने दिया था। हालाँकि इन्होंने उस और अपनी इस बुक में दिया था स्पीशीज प्लेनेटेरम, ठीक है। तो हालाँकि कुछ हमने मॉडिफिकेशन की हैं जो इन्होंने मेंशन किया था, उसके अकॉर्डिंग हमने कुछ मॉडिफिकेशन जो है साइंटिफिक नेम में की है। जैसे ये क्या है कि जो दो ही वर्ड यूज़ करते थे, जैसे बाइनोमियल हमें पता है कि दो ही वर्ड होते थे। पहला वर्ड जो है वो जीनस बताता था जिसको हम जेनरिक नेम बोलते हैं। सेकंड वर्ड जो है वो स्पीशीज़ बताता होता था जिसको हम वो स्पीशीज़ बताता था। लेकिन ये क्या करते थे, जिस साइंटिस्ट ने इसको नाम दिया है उसका नाम पीछे लिखते थे। जैसे अगर किसी स्पीशीज़ का नाम इन्होंने रखा है तो वो लिनेई पीछे लगाते थे कि पहले जीनस का नाम आएगा फिर स्पीशीज़ का नाम आएगा और पीछे उन्होंने लिने, लिनेयस मेंशन किया है। लेकिन अब हम ऐसा नहीं करते, अब हम ऑथर का नाम पीछे नहीं लिखते। तो इन्होंने क्या क्या बोला था, as per this system name of any organism consist of two parts. Part बोलो या एपिथेट बोलो, पहला होता है जेनरिक, दूसरा होता है स्पेसिफिक यानी कि स्पीशीज। मैं बता चुकी हूँ, पहला वर्ड जो डिनोट करता है वो जीनस डिनोट करता है, दूसरा जो बताता है उसकी स्पीशीज बताता है, ठीक है। जैसे कि मैंगो का जो साइंटिफिक नेम है वो है मैंगीफेरा इंडिका। दो वर्ड हैं, मैंगीफेरा उसका जीनस है आम का, इंडिका उसकी स्पीशीज है। और हमने ये देखा कि मैंगीफेरा में जो एम है वो कैपिटल है, यानी जीनस का नाम कैपिटल होगा, लेकिन स्पीशीज का फर्स्ट वर्ड कैपिटल नहीं है, इंडिका का आई कैपिटल नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे रूल्स जो हैं जो फॉलो किए जाते हैं बाइनोमियल नोमेनक्लेचर के टाइम, वो हमने मेंशन किए हुए हैं कि नेम्स जो है वो लैटिन लैंग्वेज में होते हैं। नेम्स जो हैं वो लैटिन लैंग्वेज में होते हैं। ये एक डेड लैंग्वेज है, इसमें नाम इसलिए रखे जाते हैं क्योंकि अब इसे कोई यूज़ नहीं करता, तो इस लैंग्वेज में अब कोई चेंज पॉसिबल नहीं है। और जो नेम है वो उनकी बिगिनिंग होती है कैपिटल लेटर्स के साथ, जैसे हमने मैंगीफेरा में देखा। और जो स्पेसिफिक नेम है यानी स्पीशीज़ का नेम है उसकी बिगिनिंग होती है स्मॉल लेटर के साथ ही होती है। साइंटिफिक नेम अगर प्रिंट किए हुए हैं तो वो इटैलिसाइज्ड होते हैं, मतलब वो कर्सिव हैंड राइटिंग में लिखे होते हैं अगर वो प्रिंटेड हैं, लेकिन अगर हम उन्हें खुद नोटबुक पे लिखते हैं तो हम उनको अंडरलाइन करते हैं। हम क्या करेंगे कि मैंगीफेरा को भी अंडरलाइन करेंगे और इंडिका को भी अंडरलाइन करेंगे। उसके अलावा name of author should be written after the species name in an abbreviate form. मतलब पूरा नाम नहीं लिखते हम, एब्रीवेटेड फॉर्म में लिखते हैं, जैसे लिनेयस लिनेई लिखते थे, L I double N A E, तो उसको हम बोलते हैं बाइनोमियल एपिथेट। लेकिन अब हम नहीं लिखते, अब हम ऑथर का नाम नहीं लिखते, ये बात याद रखनी है। और जो है यहाँ पे लास्ट लाइन जो लिखी हुई है कि maximum and minimum number of alphabets in genus and species is from twelve to three. ज़्यादा से ज़्यादा एक वर्ड में जो लेटर्स हैं वो ट्वेल्व हो सकते हैं और मिनिमम जो है थ्री होने ही चाहिए। ये थे रूल्स ऑफ बाइनोमियल नोमेनक्लेचर। कुछ और रूल्स भी हैं, जैसे कि if name of species consist of two word, अगर स्पीशीज़ का नाम ही हम दो वर्ड्स में लिख रहे हैं तो उनके बीच में हाइफन यूज़ करेंगे। जैसे हिबिस्कस जो है वो जी चाइना रोज़ का जो है जीनस है, लेकिन रोज़ा साइनेंसिस ये पूरा उसका स्पीशीज़ नेम ही है, क्योंकि इसमें दो वर्ड थे तो हमने बीच में हाइफन यूज़ किया। Principle of priority is followed. एक स्पीशीज़ का जिस साइंटिस्ट ने पहले नाम दिया है वही नाम उसका यूनिवर्सली एक्सेप्टेबल होगा। The first valid published name is accepted as binomial and the rest are considered as synonyms. जिसने पहले दिया वही एक्सेप्टेबल होगा एज अ साइंटिफिक नेम, और उसके बाद अगर उसी स्पीशीज़ के कुछ और साइंटिफिक नेम दिए गए हैं तो हम उनको सिनोनिम बोलेंगे, हम उनको एक्चुअल एक्सेप्टेड नेम नहीं होगा वो। यहाँ पे ये स्लाइड्स जो है binomial nomenclature, first word is genus name, second word is species name, introduced by Carl Linnaeus. Genus name plus species name जो है वो साइंटिफिक नेम होता है। इटैलिसाइज्ड फॉर्म में लिखे होते हैं। फर्स्ट लेटर जीनस का जो होता है वो कैपिटल होता है, जबकि जो स्पीशीज़ के सारे लेटर्स होते हैं वो स्मॉल होते हैं, लोअर केस होते हैं। अगर साइंटिफिक टेक्स्ट जो है हैंड रिटन है तो हम उसको अंडरलाइन करेंगे, जैसे यहाँ पे पैंथेरा टिग्रिस है उसको अंडरलाइन करेंगे, मैंगीफेरा इंडिका है उसको अंडरलाइन करेंगे, लेकिन कंटिन्यूसली अंडरलाइन नहीं करते होते बच्चों। जीनस नेम को अलग से अंडरलाइन करते हैं, स्पेसिफिक नेम को अलग से अंडरलाइन करते हैं। ऐसे नहीं करते कि पूरे के नीचे हमने पूरा एक ऐसे अंडरलाइन कर दिया, ये नहीं होता। जीनस नेम को अलग से अंडरलाइन करना है, स्पीशीज नेम को अलग से अंडरलाइन करना है, ठीक है।
अच्छा अब ये कुछ और टर्म्स हैं, जैसे हमने सिनोनिम्स की बात की थी कि जो साइंटिफिक नेम किसी स्पीशीज़ का पहले पब्लिश्ड हुआ, वो एक्सेप्टेबल होगा। बाकी सारे नाम्स अगर उसको और भी नाम दिए गए हैं, उनको हम सिनोनिम्स बोलेंगे। ऐसे ही टोटोनिम्स होता है कि अगर किसी का साइंटिफिक नेम उसमें जीनस और स्पीशीज़ का नाम सेम है, जैसे रेटस रेटस ये होता है रैट का साइंटिफिक नेम तो इसको आईसीबीएन एक्सेप्ट नहीं करती, लेकिन आईसीजेडएन एक्सेप्ट करती है। आईसीएन का मतलब है international code of botanical nomenclature यानी बोटनी जितने भी प्लांट्स या वेजिटेशन के नेम हैं, वो एक्सेप्टेबल नहीं होते। मेलस मेलस एप्पल का एक्सेप्टेबल साइंटिफिक नेम नहीं है, मेलस डोमेस्टिका है, क्योंकि ऐसा आई बोटेनिकल नेम्स में एक्सेप्टेबल नहीं है, लेकिन जोलॉजिकल नोमेनक्लेचर जो है I C Z N international code of zoological nomenclature इसको एक्सेप्ट करता है, इसलिए रेटस रेटस जो है रैट का साइंटिफिक नेम है और एक्सेप्टेड है। इसके बाद होमोनिम्स की हम बात करें तो वो इलेजिमेट इलेजिटिमेट होते हैं। कहने का मतलब कि दो डिफरेंट ऑर्गेनिज्म को एक ही साइंटिफिक नेम दिया गया, तो जिसको पहले वो नाम दिया गया था वो एक्सेप्टेबल है, उसके बाद वही नाम अगर किसी दूसरे स्पीशीज़ को दिया गया है तो वो एक्सेप्टेबल नहीं है। होमोनिम्स आर इलेजिटिमेट। तो ये हमारा आज का लेक्चर था। इसके बाद हम एक्चुअल क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे कि ये तो हमने नोमेनक्लेचर पढ़ा कि उनको हमने नाम क्या दिए हैं, लेकिन हमने एक और बात की थी टेक्सोनोमी में कि अब हम उनको क्लासिफाई करेंगे। नेक्स्ट लेक्चर में हम स्टडी करेंगे कि कैरेक्टर के बेस पे हमने कितने ग्रुप्स में सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म को क्लासिफाई किया है एक्चुअली में। सो, इस लेक्चर में अभी इतना ही। Thank you very much.